राम राम रामायन विश्व साहित का सबसे पुराना महाकाव है और भारतिय संस्कृती के साथ साथ संस्कृत साहित में भी इसका विशेश इस्थान है इसका अंग्रेजी के साथ साथ सभी भारतिय भाषाओं और कई यूरोपिय भाषाओं में अनुवाद किया गया है ये कई सदियों से कई दक्षिन और दक्षिन पूर्वी देशों में विविदताओं के साथ प्रस्तुत किया गया है और उन्होंने इस महाकाव को अपने संगीत, निर्त, बेले, कला और वास्तु कला में अपनाया है रामायन प्राचीन भारत का एक लोक प्रिय महाकाव है रामायन का मतलब है आयोध्या के राजा दशरत के जेश्ट पुत्र शिरी राम की संपूर्ण जीवन गाथा रामायन की मूल रचना महरिशी बालमीकी ने संस्किर्ट भाषा में की थी बाद में तुलसी दाजजी ने इन चंदों की रचना हिंदी में राम चरित्मानस के रूप में की रामायन में मर्यादा पुर्शोतम भगवान शिरी राम की चारित्रिक गुणों और बुराई पर अच्छाई की जीत की विस्तार पूर्वक चर्चा की गई है रामायन में लिखे गए मानविय मूलियों को पड़कर भारतवासी इसे श्रद्धा और आदर की दृष्टी से देखते हैं आए हम सब भी इसको उसी आदर की दृष्टी से अपने परिवार सहित देखें तो आईए प्रस्तुत करते हैं पपिट द्वारा रामायन सागर रामायन की कथा सुनाए आय उध्यद्वारे हम है आए लब कुष है हमारे नाम जन जन को हम करें प्रणाव सीता जी के राज दुलारे हम ही है श्री राम के प्यारे मात पिता का कर संबाद जे श्री राम जे जे श्री राम सुनो सुनो हम तुम्हें सुनाए कता प्रभु शीर राम की जै बोलो शीर राम की जै बोलो सियापति राम की आयोध्या के राजा थे दश्रत और तीन धीरानी कौशल्या से राम जन में थे ये है अमर कहानी सुनत्रा से जन में थे दोन लक्षमन और शत्रुगन भरत लाल जी के की से थे चारो दश्रत नंडन और आगे की सुनो कहानी पति पवन शीरी राम की जै बोलो सियापति राम की वशिष्ट मुनी दशिरत मिले आए चारो कोवर उन संग पठाए संग पठाए चारो कोवर उन संग मेले कर गुरू वशिष्ट धाए थे गुरु कुल के अनपम आगन शिच्चा चानू पाए थे ओम भूरु भूबस्वाहा तत्सवितुर्वरिर्ण्यम् भर्गो देवस धीमही धियो यो नहा प्रचोत्या आशिरवाधी राम श्रेष्ट धे जुर्चर्णू में सेवा करते भस्त शक्त की शिक्षा लेते तन्क नहीं सब चाते थे पाकर शिक्षा चारो कुमर अब आयोध्या खो आते थे और आगे की सुनो कहानी गुरु बुल के सम्मान की जै बोलो शिरी राम की जै बोलो तिया पति राम की विश्वा मित्र अयोध्या ए दश्रत सनमुख कथा पताए प्रणाम गुरुवर आयोश्मान भवा का असुरों का उत्पात मचा है रिश्यों का जैसे काल सजा है राम लखन भेजो संग मेरे कुछ जिन वहीं लगाएं देरे असुरों को वह मारे गिराएं रिशी मुनी निश्चिंती हो जाएं राम लखन दोनों को लेकर दंडक वन में आये असुर निशाचर राक्षस सभी ने अपने अपने प्रान गवाएं तभी एक आवास थी आई सचेत हो गएर घुराई इस जंगल पर राज है जिसका मैं हूँ वो तार का राम लखन दोनो भाई तार कायम लोक पठाई राम सिया राम सिया राम सिया राम गोल सिया पत राम चंद्र की एक दिन दूत संदेशा लेकर आश्रम में आया था है उत्सव मित्लापुरी में स्यंबर है सीता का और आगे की सुनो कहानी और आगे की सुनो कहानी दश्रत के पत राम की जै बोलो सिया पति राम की राम चले लक्ष मन मुनी संदा गै जह जगो पावन दूंदा राम सीरां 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 कैसी है ये शिला गुसाई कहे गुरु सब कथा कहाई राम्सीय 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 राम्सी चरण कमल रज चाहती, ग्रपा करो भगुणा। चरण कमल में प्रभु आपके नमन है बारंबा। राम सिया राम सिया राम सिया राम राम सिया राम सिया राम सिया राम राजा जनक दरबार में बैठे थे सब भी। संग सीता का चाहते वेजात अधी। जनक राज ने लिया है प्रण। यहां उपस्थित सुनो सब जन्त। तोड़े शिव धनुष जो कोई वही वीर सीता पति होई। एक एक करके सभी भी बड़े धनुष की ओर। कहते जाते हम देखते कैसे न खिचती डो। यह तो मुझसे उठता ही नहीं। महराज आप कोशिच करें। और यह तो मुझसे उठे नहीं आए। आप कोशिच करें। भरुष को तोड़ सके। ऐसा नहीं एक वीर क्या पूरे ब्रह्मान में नहीं है शूर वीर। गुरु आज्या शिव धनश उठाया। गुरु आज्या शिव धनश उठाया। ये कारिये लक्ष मन मन गभाया। सहज भावु से शिव धन तोडा। जनक सुता संगत नाता जोडा। बोल सियापत राम चंद्र कीजा। सीता राम अयोजा आये। सारी प्रजा के मन को भाये। दश्रत सोचन लागे मन में। कैसा उल्लास छाया है भोवन में। प्रिये राम, हे रगुनंदन, हे रगुराई। राज अविशेक की बेला है आई। तुम्हें मैं दे दूँ ये सम्मान। आयोध्या की बड़े कीर्ती और मान। अब राजा शीरी राम हमारे हैं सब के वो पालन हारे। अयोध्या नगर में हुआ उद्गोश। हमारे राजा राम बनेंगे। हमारे राजा राम बनेंगे। अरे भया अरे हमारे राजा राम बनेंगे। मन्थराई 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 शॉर्य यंथर रचाया कहई कहई को जाकर भड्ड्काया। पोशल्या चाल लाग बड़ी है तू भोली चुपचाप खड़ी है जो मैं कहूं वो करती जातू नादानी छोड़ अब होश में आतू राज्य अभिशेग भरतका होगा बन में राम को जाना होगा समय बड़ा है आप पलवान राजाजी से दो वर्मा और आगे की सुनो कहानी और आगे की सुनो कहानी पीता के हिर्याम की जै बोलो जिर्याम की जै बोलो जिया पतिराम की जै बोलो जिया पतिराम की अत्र लूप धर कर के कईने कोप भवन में जाकर मन में ये विचार किया राजा दश्रत को दिला कर याद अपने वर मैं मंगू आज भरत का कर दो राज दिलक राम को वन में भेजो नाद रगु कुल रीत सदा चल आई प्राण जाएं पर वचन न जाई राम पिया राम जै जै राम राम पिया राम जै जै राम दश्रत ने भरे मन से राम को आग्या दी पिता की आग्या का पालन करने के लिए श्री राम माता सीता और अपने अनुच लक्षमन के साथ वन में चले जाते हैं राम सीया राम सीया राम जै जै राम आयोध्या की सीमा पर पहुचे केवट से बोले रघुराई हात जोड निवेदन कीना लाओ नावु तारो मेरे भाई भगवान श्री राम की बात सुनकर केवट बोले मेरी छोटी सी है नाव तुम्हार जादू भरे पाओं डर लागे मोहराओं कैसे बिठाओं तो है नाव में शीश नवा कर पाओं पखारूं नाथ तो है पार उतारूं राम सिया राम सिया राम भक्त की हट के आगे भगवान राम को जुकना पड़ा गंगा पार करने के बाद शीरी राम सीता और लक्षमन पंच बटी पहुच गए और आगे की सुनो कहानी भक्तों के भगवान की जै बोलो शीरी राम की जै बोलो सिया पती राम की लीप्रिक ग्या भरत ने मन में माताओं संग पहुचे वन में भरत चले प्रभू दर्शन पाने चित्रकूट में राम मनाने भाईया देना है दुखद समाचार पिता शिरी गए सर्ग सिधार आयोध्या राजी समालो करो सबका उधार तुम बेन आयोध्या अनाथ है भाईया तुम हो पालन हाई राम शीरी राम शीरी राम सूर्पन खारावड की बहना राक्षसी सुन्दरी रूप धरलीना मेरा रूप देखे के चंद्रमा शर्मा गया और छुप गया मुप इंद्र मोहित हो गया और रिश मुनिया रुट अप गया पर क्या करो शीराम शी तुम पर मेरा मन आ गया पर क्या करो शीरी राम शी तुम पर मेरा मन आ गया तुम पर मेरा मन आ गया सुनिये लखन क्रोध में आए काटी नाग दिये लंक पठाए लंके… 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 मैं लंके… कटी नाक ले सूर्पनखा रावड सन्मुक आई बीच सवा में चीक के बोली रावड सुन मेरे भाई दुहाई है महराज दुहाई है लंकेश्वर महराज दुहाई है दो युवक चित्रकूठे आए संग नारी साथ मिलाए नारी वो अपसरा समान मेरा भाई लंकेश महान अगर तुम्हे हो किर्ती बढ़ानी बना उसे लंका की रानी आवण सूर्पनखा की कटी नाक का बदला लेने के लिए सीता हरन की युकती सोच बैठता है और इसके लिए अपने मामा मारीच की सहाथा से सीता हरन की योजना बनाता है मारीच सोने का हिरन बनकर पंचवटी पहुँच जाता है एसाम रिग बिखाना सुना जैसा ये सुगर सलोना है सर से देखो पाओ तक सारा ही सोना सोना है खेनात ले आओ इसको ये कुटिया की शोभा होगा बनवास काल के पीते दिनों की अद्भुत यादगार होगा सीता के निवेदन को सुन भगवान राम मिरक के पीछे पीछे चले जाते हैं मौका पाकर दुष्ट रावण कुटिया के बाहार मुनी वेश धर कर आता है वे कुटिया है मिका वे में अ हूं अ these वे वे एपा वे लिए वे एकुटिया में वे लाव टूं दुटिया वे भी गवे रे लिए संदे माँ सीता जैसे ही भिक्षा देने के लिए लक्षमन रेखा को पार करती है लावड सीता का हरन कर लेता है आ लेता हुआएँ चार की के लिए राम लखन मा सीता को कुटिया में ना पाकर बहुत दुखी होते हैं रोते हैं और विलाब करते हैं सीते भावी सीते सीते मावी सीते सीते झाल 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 माता सीता को बचाने आए जटाईयू हे रावर अपने काल को ललका जहा तू तीरों की वर्षा कर दी नहीं मार खड़क गायल कर दी नहीं त्याग दिए चटाईयूने प्राण लेकर शिरी राम का नाम लेकर शिरी राम का नाम, लेकर शिरी राम का नाम, राम, राम और आगे की सुनो कहानी, लखन सिया पति राम की जै बोलो शिरी राम की, जै बोलो सिया पति राम की शबरी को जब मिल रघुराई, नैन भरे मूती छलकाई जही देकत प्रभुबाट तिहारी, आओ पधारो मेरे प्रभुजी व्याकुलु राम सब कथा पताई, सीता हरण की व्यथा सुनाई व्यत्त भाव में शबरी ने, सुगरीव मिलन की राह सुझाई रिश्मुक परवत रहते हैं, सुगरी वीर बलवान आप प्रभु वहां जाईए, देती भक्तन ग्यान सोल सियापति राम चंद्र कीजे हनुमान ग्यान गुन सागर, जय कपीस तही लोग को जागर राम दूद अतुलित वल दाम, अंजनि पुत्र पुवन सुथ लाम महावीर विक्रम बजरंडी, कुमत निवार सुपत के संडी तंचन वरण विराज सुबेशा, कानन गुन्डिल कुँचित केशा हाथ ब्रज और धजाब राज कांदे मूध जनिए उसाज चंकर सुवन के सिरी डंदन, तेज प्रता क्रमा जगवंदन राम चिर राम्चिर लाम राम्चिर लाम राम रिशी मुख परवत आये हनुमंत साधू रूप सजाये को तुम श्यामल गोर सरीरा चत्री रूप धर फिरहू बन बीरा हम हैं राजा दशरत नंदन मात पिता को करके वंदन आग्यापा वनवास को आए राम लला सब कथा बताए राम लला सब कथा बताए राम लखन हम हैं दो भाई संग सीता सुकुमारी आई हरली रावर ने वैदे ही धूंडत जाएं हम वन में ही राम प्रभू को पहचाना तब चरण पड़े हनुमां मुख से कुछ ना भोलते देखत रहते राम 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 शीरी राम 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 शीरी राम राम लिवो प्रभू आप मेरे साथ चल कर महराज सुग्री जी से मिले उनकी सेना का साथ पाकर हम माता सीता तक अवश्य पहुच जाएं और आगे की सुनो कहानी और आगे की सुनो कहानी पवन पुत्र हनुमान की जै बोलो सिया पति रामकी जै बोलो सिया पति रामकी जिशी मुख परवत चले गुसाई सुब्री में नहीं सब कता बताई आश्वा संधया सुघ्री हनुमान्त उर लगाये रघुभाई हनुमान्त आज्यादे श्री राम प्रभु आज्यादे लंका पर हम करें चड़ाई, मा सीता का पता लगाई राम दूत मैं बन कर जाऊं, रावड को संदेश देयाऊं मा सीता को हर कर, उसने काल को अपने पास बुलाया, आज्या दे श्री राम प्रभू आज्या दे राम के दूति चले हनुमान मासीता का कर समान, जे शुरी राम शिरी राम का लगात ध्यान, जे शुरी राम जेशिरी रम जेशिरी रम राम शीराम राम शीरी रम राक्षष जाती में ऐसा कौन सा वीर है जो शीराम प्रभू का भक्त है और लंका में रहने का सहास रखता है मैं मैं राम भक्त बिवीशन हूँ प्रभू अपने भक्तों में कोई भेदभाव नहीं रखते हैं श्री राम उनकी भक्ती प्रतिय के लिए सुलब है जय श्री राम आप कौन है किर्प्या अपने आने का उद्देश बताएं मैं पवन पुत्र हनुमान माता सीता को श्री राम का संदेश देने आया हूँ तो किर्प्या आप अशोक वाटि का जाएं रावण ने मा सीता को वहीं रखा है जय श्री राम राम जय राम जय राम जय राम अशोक वाटि का पहुँच गए राम दूत हनुमान वैदेही को देखकर किया उन्हें प्रणान अशोक वाटि का पहुँच गए राम दूत हनुमान वैदेही को देखकर किया उन्हें प्रणान मैं हूँ राम दूत मा कुशल पूछने आया हूँ रगुराई की चित्वन का सबहाल बताने आया हूँ मुद्रिका देकर बोले पवन पुत्र हनुमान आपका हरण कर रावण में किया मृत्युआ वहाँ चिंता में हैं रगुराई कैसी है ये विपदाई आख में आसु रहते हर पल रामसिया दोनों है व्याकुल रामसिया दोनों है व्याकुल और आगे के सुनो कहानी और आगे के सुनो कहानी पवन फुत्र हनुमान की जै बूलों सिरान की जै बूलों सिरान की जुद्ध का देखो फिगुल बजा जिंद्र जीत लिए सेना चला सद वित्या का ज्यानी था वो रावड पुत्र अभिमानी था वो छल से लकन पे तीर चलाया मुर्चत उन्हें कर मन हर्शाया मुर्चत कर उन्हें मन हर्शाया वानर से ना में बड़ी अब चिंता सुशेन वैद से बोले जा मुवन्ता करो कोई ऐसा उप्चार नहीं मान सकते हमहार संजीवनी का उपाय सुझाया अनुमंत को फिर पता बताया शी ग्रहिजां संजीवनी लेने भईय लखन के प्राण बचां तन की देर भी हुई जो मुझ से प्रभु आपको मुक न दिखां आज्या पाशिरी राम की शीड उड़े हनुमान ले आये संजीवनी बूटी और बचाए प्राण संजीवनी पूटी हनुमत ले आये लखन लला के प्राण बचाए लाए संजीवन लखन जियाए शीरी रघुवीर हरशी उर्लाए संजीवनी लाए हनुमान पवन पुत्र है बड़े महान पवन तने संकट हरण पंगल मूर्तिरू राम लखन सीता सहित्य इर्दैबसव सुर्थू बोल सियापतराम चंद्र की और आगे की सुनो कहानी और आगे की सुनो कहानी पवन पुत्र हरण की यह गोलो सियांत्य इंसे बड़े महान राम रावड युद्ध आरंब हुआ दब जल थल्ग सब एक हुआ कट कट कटे सवराख शत्भू पर नावड की से न में मची थी हल चल नाभी पर जब शाम ने दावड को तीर मारा दशकंधर पर लोग सिधारा दशकंधर पर लोग सिधारा बोल राम चंद्र की जयए बोल लकन लला की जयए बोल पवन पुत्र हनुमान की जयए बोल सिया पति राम चंद्र की जै राम लखन सिया पहुंचे निजे खा हूँ मिलकर सबने किया प्रणा आयो ध्यां में अर्ष बढ़ा दीपावली का पर्ग मना सारी प्रजाने घर घर की उजलाए दूमे नाचे और खुशी मनाए सारी प्रजाने घर घर की उजलाए दूमे नाचे और खुशी मनाए राम चिया राम चिया राम चिया राम चिया राम शिरी राम चंदर जी का राज अविशेग मुनी वशिष्ट जी ने तीनों माताओं और सारे परिवार की उपस्तिती में गिया सारी प्रजा हर्ष उल्लास से जैजे कार करने लगी और राम राज आरंब हुआ बोल सियापति राम चंद्र की बोल पवन पुत्र हनूमान की रामायन है पुण्य कथा लखन सियापति राम की जै बोलो सियापति राम की सविस्ता और सब कथा सुनाई राजा राम है रगराई कथा थी ये श्री राम की जै बोलो सियापति राम की कथा है ये श्री राम की पुर्शोतम भगवान की कथा है ये श्री राम की पुर्शोतम भगवान की जो मर्यादा मन में पाले वस्त्र के रुए तन पर डाले जनक नंदनी के संगी सेवक जिनके बजरंगी जो बनवासी विजनाम है वो नाम है श्री राम है वो नाम है श्री राम है वो नाम है श्री राम है राम राम जे राजारा राम राम जे सीतारा राम राम जे राजारा राम राम जे सीतारा राम राम जे राजारा राम राम जे सीतारा राम राम जे राजारा राम राम जे सीतारा